डियर स्टूडेंट, मैंने आपको व्यावसायिक अर्थशास्त्र के एक इंट्रोडक्शन का परिचय दिया था कि व्यावसायिक अर्थशास्त्र क्या होता है। अब आगे हम व्यावसायिक अर्थशास्त्र और सामान्य अर्थशास्त्र के अंतर के बारे में पढ़ते हैं कि सामान्य अर्थशास्त्र और व्यावसायिक अर्थशास्त्र में क्या अंतर होता है। अर्थशास्त्र एक पारंपरिक विषय है जो लंबे समय से प्रबल है। मतलब अर्थशास्त्र कौटिल्य के अर्थशास्त्र से ही चला आ रहा है और व्यावसायिक अर्थशास्त्र एक आधुनिक अवधारणा है जो अभी भी विकसित हुई है। मतलब कहने का यह है कि अर्थशास्त्र एक पुराना परंपरागत विषय है और व्यावसायिक अर्थशास्त्र आधुनिक विषय है जो अभी विकसित हुआ है। अर्थशास्त्र मुख्य रूप से सैद्धांतिक पहलुओं को शामिल करता है, जबकि व्यावसायिक अर्थशास्त्र व्यवहारिक पहलुओं को शामिल करता है। अर्थशास्त्र सिद्धांत है जिसके अंतर्गत विभिन्न पहलू मान्यताएँ हैं और विभिन्न उसकी सिद्धांतिक एक भूमिका है, जबकि व्यावसायिक अर्थशास्त्र में व्यवहारिक पहलू, व्यवहार में क्या हो रहा है, वहाँ पर मान्यताएँ किसके आधार पर निर्धारित की जा रही हैं, व्यवहार के आधार पर की जा रही हैं कि व्यवहारिक पहलू क्या है, उसके आधार पर इसमें मान्यताएँ शामिल की जाती हैं। अर्थशास्त्र में व्यक्तियों और समाज की समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। हम यहाँ पर कंज्यूमर बिहेवियर का अध्ययन करते हैं कि उपभोक्ता की क्या स्थिति होगी, उपभोक्ता किन चीज़ों को महत्व देता है, सामाजिक व्यवस्था क्या है, सामाजिक समस्याएँ क्या हैं। जबकि व्यावसायिक अर्थशास्त्र में केवल मुख्य क्षेत्र संगठनों की समस्याओं को ध्यान में रखा जाता है कि बाजार की क्या व्यवस्था है, फर्म का लाभ अधिकतम करने के लिए वो क्या किस प्रकार से कार्य करेगी, ये इसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। अर्थशास्त्र में केवल आर्थिक कारकों पर विचार किया जाता है, जैसे उपभोग, उत्पादन, इसी का विचार किया जाता है। व्यावसायिक अर्थशास्त्र में आर्थिक में आर्थिक और आर्थिक दोनों ही, अनार्थिक दोनों ही कारकों पर विचार किया जाता है। और सूक्ष्म अर्थशास्त्र, मैक्रो इकोनॉमिक्स दोनों अर्थशास्त्र के दायरे में आते हैं। माइक्रो और मैक्रो, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र दोनों का ही अध्ययन अर्थशास्त्र में किया जाता है, परंतु केवल सूक्ष्म अर्थशास्त्र का व्यावसायिक अर्थशास्त्र में अध्ययन किया जाता है। क्योंकि हम किसी फर्म, किसी उद्योग का अध्ययन कर रहे हैं तो केवल सूक्ष्म अर्थशास्त्र का अध्ययन करेंगे। अर्थशास्त्र में व्यापक गुंजाइश है और राष्ट्रों के आर्थिक मुद्दों को शामिल किया गया है, जबकि व्यावसायिक अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र का एक हिस्सा है जो संगठनों की आर्थिक समस्याओं तक शामिल होता है, सीमित होता है। तो इस तरीके से हम अर्थशास्त्र और व्यावसायिक अर्थशास्त्र में अंतर कर सकते हैं। अब आता है व्यापार अर्थशास्त्र या व्यावसायिक अर्थशास्त्र के महत्व। व्यावसायिक अर्थशास्त्र एक संगठन में निर्णय लेने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो व्यावसायिक अर्थशास्त्री है वो कोई भी संगठन का निर्णय लेने के लिए एक महत्वपूर्ण अर्थशास्त्र के सिद्धांतों के द्वारा महत्वपूर्ण निर्णय ले सकता है। निर्णय लेना उपलब्ध विकल्पों में से कार्रवाई के सर्वोत्तम का पाठ्यक्रम को चुनने की एक प्रक्रिया है। प्रबंधकीय अर्थशास्त्र की भूमिका और ज़िम्मेदारी को नीचे समझाया गया है। ये इसके बिंदु हैं, निम्न बिंदु इसके महत्व को समझाते हैं। व्यावसायिक अर्थशास्त्र विभिन्न महत्वपूर्ण अवधारणाओं को शामिल करता है, जैसे मांग, आपूर्ति विश्लेषण कि किसी भी वस्तु की क्या मांग होगी, उसका मांग पूर्वानुमान लगाया जाएगा और उसके द्वारा आपूर्ति कितनी की जाएगी। शॉर्ट रन कास्ट और लॉन्ग रन कास्ट और कम सीमांत उपयोगिता का कानून, ये अवधारणा समस्याओं की पहचान करने और विश्लेषण करने और समाधान खोजने में प्रबंधकों को समर्थन करती है कि लॉन्ग टर्म क्या होगा का और शॉर्ट टर्म क्या होगा और सीमांत उपयोगिता यदि कम है तो किस तरीके से उसका मूल्य का निर्धारण किया जाएगा। उनकी समस्याओं को पहचाने और उसको समाधान करने के लिए प्रबंधक अर्थशास्त्र के सिद्धांतों का के द्वारा निर्णय ले सकते हैं। यह प्रबंधकों को विभिन्न आंतरिक और बाहरी व्यावसायिक कारकों की पहचान करने और उनका विश्लेषण करने और संगठन के कामकाज पर उनके प्रभाव से मदद करता है। तो ये महत्वपूर्ण भूमिका है। व्यावसायिक अर्थशास्त्र आर्थिक अध्ययन और निष्कर्षों के आधार पर विभिन्न नीतियाँ जैसे मूल्य निर्धारण नीतियाँ और लागत नीतियों को तैयार करने में प्रबंधकों की मदद करता है। व्यावसायिक अर्थशास्त्र आर्थिक अध्ययन और निष्कर्षों के आधार पर विभिन्न नीतियाँ जैसे मूल्य निर्धारण नीति है, लागत नीति है, इनमें प्रबंधकों को मदद करता है। विभिन्न आर्थिक चर जैसे लागत उत्पादन और व्यावसायिक पूंजी का अध्ययन करके संगठन भविष्य की भविष्यवाणी कर सकते हैं कि भविष्य में लाभ कितना होगा, लागतें क्या होंगी, लागतें कितनी बढ़ेंगी, इन सभी का अध्ययन कर सकते हैं। व्यावसायिक अर्थशास्त्र विभिन्न आर्थिक कारकों जैसे आय, लाभ, हानि, बाजार संरचना के बीच संबंध स्थापित करने में मदद करता है। यह प्रबंधकों को प्रभावी निर्णय लेने और संगठन को चलाने में मार्गदर्शन देने का करने में भी मदद करता है। तो इस प्रकार से ये जो व्यावसायिक अर्थशास्त्र है वो आर्थिक कारकों को, जैसे कितनी आय होने वाली है, लाभ कितना होगा, हानि क्या होगी, इन सब के बारे में बताने में मदद करता है। व्यावसायिक अर्थशास्त्र का सारांश। व्यावसायिक अर्थशास्त्र में आर्थिक ज्ञान, तर्क, सिद्धांत और विश्लेषणात्मक उपकरणों का एक हिस्सा शामिल है जो तर्कसंगत व्यावसायिक निर्णय लेने के लिए उपयोग किया जाता है। संक्षेप में यह अप्लाइड इकोनॉमिक्स है जो आर्थिक सिद्धांत और व्यावसायिक अभ्यास के बीच की खाई को ख़त्म करता है। अप्लाइड इकोनॉमिक्स का क्या मतलब है कि ये जो व्यवहारिक ज्ञान है उसके आधार पर ये निर्णय लेते हैं और केवल सैद्धांतिक आधार पर निर्णय नहीं लेते हैं। व्यावसायिक अर्थशास्त्र का दायरा काफ़ी विस्तृत है। यह अधिकांश व्यवहारिक समस्याओं के एक प्रबंधक का एक या एक फर्म के चेहरे को कवर करता है। व्यावसायिक अर्थशास्त्र का जो इस दायरा है वो बहुत विस्तृत है। ये किसी भी फर्म को और किसी भी प्रबंधक को कवर क्यों कर कवर करता है का मतलब, चेहरे को कवर करता है का मतलब कि ये उसके निर्णय लेने में आ, एक सहायता करता है, सिद्धांतों के द्वारा वो निर्णय उचित ले सकता है। यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि व्यावसायिक अर्थशास्त्र दो विषयों के बीच की एक कड़ी है जो प्रबंधन और अर्थशास्त्र है। प्रबंधन अनुशासन कई सिद्धांतों पर केंद्रित है जो संगठनों के निर्णय लेने की प्रक्रिया में सहायता करते हैं। दूसरी ओर अर्थशास्त्र संगठनों के निर्धारित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए सीमित संसाधनों के इष्टतम आवंटन से संबंधित है। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि कोई भी फर्म हो या कोई भी उद्योग हो या व्यवसाय हो, उसको का सबसे प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? लाभ कमाना होता है, अधिकतम लाभ कमाना है। तो उसके पास उसके जो उद्देश्य हैं उनको वो कम से कम लागत में प्राप्त कर सके, जो उसके पास सीमित संसाधन है उससे वो अपने अधिकतम लाभ को प्राप्त करे, वही उसका प्रमुख उद्देश्य होता है, तभी वो अधिकतम लाभ कमा सकता है। तो इसके लिए व्यावसायिक अर्थशास्त्र एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। इसलिए यह कहा जा सकता है कि व्यावसायिक अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र का एक विशेष अनुशासन है जिसे संगठनों के व्यापार निर्णय लेने में लागू किया जा सकता है। इसके अलावा व्यापार अर्थशास्त्र का महत्व एक संगठन में निर्णय लेने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, निभाता है। ये एक व्यावसायिक अर्थशास्त्र की महत्वपूर्ण भूमिका है जो कि वो आ, किसी भी व्यवसाय को लाभ प्राप्त करने के लिए और अधिकतम लाभ करने के लिए कार्य।